नमस्कार। राजस्थान मौसम को लेकर बड़ी चेतावनी सामने आ गई है। आज रात राजस्थान से तूफान आ सकता है। बाड़मेर से तूफान घुसेगा, फिर राजस्थान के दक्षिणी जिलों में भारी बारिश के साथ भारी तूफानी हवा देखने को मिलेगी। आज शाम तक चक्रवाती तूफान बिपरजॉय गुजरात से टकराएगा, फिर बाद में पाकिस्तान में गुजरात के सीमावर्ती बॉर्डर वाले इलाकों पर टकराने के बाद देर शाम को भारत के साथ ही राजस्थान के बाड़मेर जिले में घुसेगा। उस दौरान बाड़मेर सहित जोधपुर, बाड़मेर, जालोर, उदयपुर संभाग के तमाम जिलों में बारिश होने की संभावना है। लेकिन आज पूरे राजस्थान में बादल छाए हुए हैं, धूप छांव का मौसम बना हुआ है। इस वक्त मौसम की बात करें तो अभी गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू समेत इन बेल्ट में कुछ जगहों पर बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है सुबह के समय, क्योंकि एक पाकिस्तान की तरफ से आए WD पश्चिमी विक्षोभ के कारण राजस्थान का मौसम बिगड़ा हुआ है। लेकिन दक्षिण पश्चिमी राजस्थान में भी तूफान के चलते मौसम पूरी तरह से पलट चुका है और बादलों की आवाजाही चालू है और धूप छाप का मौसम बना हुआ है। लेकिन बता दें नागौर, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, सीकर, जयपुर, भरतपुर, अलवर, सवाईमाधोपुर, करौली और अजमेर, इन जगहों पर मौसम खराब हो सकता है। कुछ क्षेत्रों पर बारिश हो सकती है क्योंकि WD का प्रभाव इन जिलों में देखने को मिल सकता है। बात करें जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, पाली और सिरोही, सांचौर, उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, इन जगहों की बात करें तो आज देर रात को बारिश होने की संभावना है। दोपहर के बाद मौसम बदलेगा, कई जगहों पर बारिश हो सकती है। तूफान के चलते बिपरजॉय का असर राजस्थान के दक्षिण पश्चिमी जिलों में देखने को मिलेगा। साथ ही कोटा संभाग के एक दो जगहों पर बारिश होने की संभावना है। कोटा, बूंदी, झालावाड़, बारन समेत इन जगहों पर भी मौसम काफी खराब रह सकता है। लेकिन तूफान की बात करें तो ये आज शाम तक गुजरात से तट से टकराने के बाद जोको पाट से टकरा सकता है और पाकिस्तान के सीमावर्ती बॉर्डर कराची वगैरह इन जिलों को प्रभावित करेगा। इससे टकराने के बाद देर शाम तक भारत के राजस्थान के बॉर्डर वाले इलाके बाड़मेर जिले में प्रवेश करेगा, फिर आसपास के क्षेत्रों को प्रभावित करना शुरू कर देगा। फिर अगले 16 जून के दौरान राजस्थान के जोधपुर, अजमेर संभाग, उदयपुर संभाग, कोटा संभाग के जिलों में इसका असर देखा जा सकता है। साथ ही बीकानेर संभाग, जयपुर संभाग के कई जिलों में इसका तूफान का असर देखने को मिलेगा। भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम की सही व सटीक अपडेट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। सबसे पहले आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि तूफान बिपरजॉय से जुड़े हुए हर लेटेस्ट खबर आप तक पहुंचाने की कोशिश करते रहेंगे। धन्यवाद।